सभी बच्चों का हमारे YouTube channel Ram joo Yadav पर स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम कक्षा दस में हिंदी काव्य में हल्दी घाटी, जो कि श्याम नारायण पांडे जी ने लिखा है, इसकी व्याख्या लेके आए हैं। तो देखिएगा व्याख्या। मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का न तमाशा था। वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल केवल ना रण का तमाशा था। मेवाड़ केसरी का मतलब बच्चों महाराणा प्रताप, देख रहा मतलब देख रहे थे। केवल रण का ना, रण मतलब युद्ध का, तमाशा मतलब खेल, तमाशा मतलब खेल। तो आप अर्थ कैसे लिखेंगे? मेवाड़ केसरी अर्थात महाराणा प्रताप केवल युद्ध का तमाशा नहीं देख रहे थे, बल्कि वो खुद स्वयं युद्ध कर रहे थे। और वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। वह दौड़ दौड़ कर इस प्रकार युद्ध करते थे जैसे अपने मान सम्मान की रक्षा हेतु वे रक्त के प्यासे हों। वह दौड़ दौड़ कर इस प्रकार युद्ध करते थे जैसे वह अपने मान सम्मान की रक्षा के लिए दूसरों के रक्त के प्यासे हों। और चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था। महाराणा प्रताप अपने चेतक घोड़े के ऊपर चढ़कर अपनी सेना की रखवाली करते थे। और ले महामृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। और उन्हें देखकर वे मृत्यु को साथ लेकर चल रहे थे। ले महामृत्यु को साथ साथ वे मृत्यु को साथ लेकर चल रहे थे और उन्हें देखकर ऐसा मालूम होता था जैसे साक्षात कपाली हों। कपाली का मतलब बच्चों शिव जी, ऐसा लग रहा था जैसे साक्षात शिव जी आ गए हों। तो ये पैराग्राफ आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पैराग्राफ, नेक्स्ट पैराग्राफ देखिएगा। चढ़ चेतक पर तलवार उठा रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। चढ़ चेतक पर तलवार उठा रखता था भूतल पानी को। तो महाराणा प्रताप अपने चेतक नाम के घोड़े पर चढ़कर तलवार उठाकर युद्ध कर रहे थे। और महाराणा प्रताप रखता था भूतल पानी को। बच्चों भूतल माने क्या होता है? जमीन। जिस प्रकार जमीन के अंदर पानी की एकदम हिलोर उठती है तो एक उफान सा आ जाता है, उसी प्रकार महाराणा प्रताप के हृदय में एक उफान था युद्ध करने का और दुश्मनों को मारने का। राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। महाराणा प्रताप दुश्मनों के सिर काट काट कर अपनी युवावस्था अर्थात जवानी को सार्थक कर रहे थे, सफल बना रहे थे।
सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे, ओ मेवाड़ सिपाही लड़ते थे, दूने तुगने उत्साह भरे। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे। सेनापति राणा के जो सैनिक थे वे उनकी बहादुरी को देख देख कर उनमें भी उत्साह भर जाता था। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाहे भरे। महाराणा प्रताप जब युद्ध कर रहे थे तो उनका युद्ध देखकर उनके जो सेनापति थे, जो उनके सैनिक थे, उनमें भी उत्साह भर जाता था। और मेवाड़ सिपाही लड़ते थे, दूने तुगने उत्साह भरे। और वे निर्भीक होकर, निडर होकर मेवाड़ सिपाही जो थे वे दुगने तुगने उत्साह के साथ मुगल सैनिकों से लड़ रहे थे। अर्थात महाराणा प्रताप को देखकर मुगलों से वे भी दूने और तुगने उत्साह के साथ लड़ते थे। क्षण मार दिया कर कोड़े से, रण उतर कर घोड़े से। क्षण मार दिया कर कोड़े से, रण किया उतर कर घोड़े से। और राणा रण कौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। क्षण मार दिया कर कोड़े से। उस समय युद्ध में महाराणा प्रताप ने घोड़े से रण किया उतर कर घोड़े से, क्षण मार दिया कर कोड़े से, अर्थात एक क्षण के लिए महाराणा प्रताप ने अपने कोड़े से अर्थात चाबुक से दुश्मनों को मार दिया और रण किया उतर कर घोड़े से। फिर महाराणा प्रताप ने अपने घोड़े से उतर कर युद्ध करने लग गए। रण राणा रण कौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। और क्षण भर में कई मुगलों को मार गिराया। राणा अपना रण राणा कौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। महाराणा प्रताप अपना युद्ध दिखाते दिखाते, पराक्रम दिखाते दिखाते मुगल की सेना पर चढ़ गया। चढ़ गया उतर कर घोड़े से। राणा रण कौशल दिखा दिखा महाराणा प्रताप अपना कौशल, अपना उत्साह दिखा दिखा कर चढ़ गया उतर कर घोड़े से। घोड़े से उतर कर उस पर ज्यों के त्यों चढ़ गए। और क्षण भीषण हलचल मचा मचा, रण कर की राणा कर की तलवार बड़ी। और था सूर रक्त पीने का यह रणचंडी जीभ पसार बड़ी। राणा क्षण भीषण हलचल मचा मचा, राणा कर की तलवार बड़ी। और उस समय युद्ध में क्षण भर में ऐसा लगा जैसे भीषण हलचल मच गई हो उस युद्ध में। राणा कर की तलवार बढ़ी और महाराणा प्रताप आगे बढ़ने लगे युद्ध करते करते। और फिर राणा था शोर रक्त पीने का यह रणचंडी जीव पसार बड़ी। उस समय राणा प्रताप के शौर को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे स्वयं दुर्गा था शोर रक्त पीने का यह, ऐसा लग रहा था जैसे महाराणा प्रताप दुश्मनों के रक्त के प्यासे हों, मुगलों के रक्त के प्यासे उनका रक्त पीना चाहते हों। रणचंडी जीव पसार बड़ी, और उस समय ऐसा लगा जैसे माँ दुर्गा जीव पसार कर दुष्टों को खाने आई हों, ऐसा प्रतीत होने लगा सबको। और नेक्स्ट पैराग्राफ, नेक्स्ट पैराग्राफ, वह हाथी दल पर टूट पड़ा, मानो उस पर पवि छूट पड़ा। वह हाथी दल पर टूट पड़ा, अर्थात महाराणा प्रताप अब जो हाथियों पर सैनिक बैठे थे उन पर धावा बोल दिया, उनसे युद्ध करने लगे। मानो उस पर पवि छूट पड़ा, और हाथियों दल पर उन्होंने इस प्रकार युद्ध किया मानो उस पर वज्र छूट गया हो, ये कोई वज्र छोड़ दिया हो। कट गई बेग से भू ऐसा शोषण का नाला फूट पड़ा। हाथियों के शरीर से इतना अधिक खून बहा, ऐसा लग रहा था जैसे खून का नाला बह गया हो। कट गई बेग से भू ऐसा शोषण का नाला फूट पड़ा। और जो साहस कर, यहाँ पर एक बार देखो बच्चों इसका अर्थ, कट गई बेग से भू ऐसा, उस, उस बेग से, उस युद्ध से ऐसा लगा जैसे पृथ्वी फटने लगी हो, शोषण का नाला फूट पड़ा और इतना अधिक खून बहा, ऐसे लगा जैसे खून का नाला बहने लगा हो। जो साहस कर बढ़ता उसको केवल कटाक्ष से टोक दिया। और जो मुगल सैनिक साहस करके राणा के सामने युद्ध करने के लिए आगे आता था, वे उसी, उसी समय उसे कटाक्ष से रोक देते थे, अर्थात तिरछी नजर करके उसे रोक देते थे, उनकी हलकार से ही वह डर जाता था। और जो वीर बना नभ बीच फेंक बर्छे पर उसको रोक दिया। और जो अपनी वीरता दिखाकर यानी वीर बनकर आगे बढ़ते थे, वह उन्हें अपने भाला मारकर उस समय उनकी हत्या कर देते थे। और नेक्स्ट पैराग्राफ, क्षण उछल गया अरि घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, और बैरी दल से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। क्षण में गिरते रुंडों से, मदमस्त गजों के सुंडों से, और घोड़ों के पिकल भी तुंडों से, पट गई भूमि नर मुंडों से। क्षण उछल गया अरि घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर। पल भर में दुश्मन घोड़े पर उछल कर युद्ध करने लगा। उस समय एक क्षण ऐसा आया कि महाराणा के प्रताप पर क्षण गया, क्षण उछल गया, अरि माने दुश्मन। उस समय एक क्षण के लिए दुश्मन महाराणा प्रताप के घोड़े पर आ गया, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, और ऐसा लड़ा कि एक पल भर में ही वह घोड़े पर सो गया।
एक पल में जो दुश्मन आया ना महाराणा प्रताप से लड़ने, उसी समय उन्होंने उसकी हत्या कर दी। और बैरी दल से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। और दुश्मन की सेना से लड़ते लड़ते कभी राणा प्रताप घोड़े पर खड़े हो जाते थे। और क्षण में गिरते रुंडों से, मदमस्त गजों के सुंडों से, क्षण में गिरते रुंडों से एक क्षण में ना जाने कितने लोगों के सिर धड़ से अलग हो जाते थे। मदमस्त गजों की सुंडों से और मत वाले हाथियों की सूंडों सूंडों से ना जाने कितने फूट जाते थे। मतलब पलक झपकते ही धड़ गिरते जा रहे थे मत वाले हाथियों की सूंडों से और घोड़ों के विकल बितुंडों से। विकल माने व्याकुल बितुंडों से, अर्थात घोड़ों की टापों से। पट गई भूमि नरमुंडों से, और नरमुंडों से ऐसा लग रहा था जैसे सारी भूमि पट गई हो। और एक बार उसका अर्थ देख लेते हैं। पलक झपकते ही ऐसे लग रहा था कि जैसे लाखों सिर गिर गए हों। आप बोर्ड में कैसे लिखेंगे इसका अर्थ? मत वाले हाथियों की सूंड से, घोड़ों की टापों से और नरमुंडों की और नरमुंडों से सारी भूमि पट गई हो, उस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था। और नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। ऐसा रण राणा करता था पर उसको था संतोष नहीं, क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह पर कम होता था रोष नहीं। कहता था लड़ता मान कहाँ, मैं कर लूं रक्त स्नान कहाँ। अरे जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ। जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ।
दुश्मन का।
ऐसा रण राणा करता था पर उसको था संतोष नहीं। महाराणा प्रताप इतना भयंकर युद्ध कर रहे थे पर इससे उन्हें संतोष नहीं था, उन्हें संतुष्टि नहीं थी। और क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह पर कम होता था रोष नहीं। वे पल पल आगे बढ़ते जाते थे पर उनका क्रोध कम नहीं होता था। रोष माने गुस्सा। कहता था लड़ता मान कहाँ, मैं कर लूं रक्त स्नान कहाँ। और वे कहते थे कि देश का दुश्मन मानसिंह कहाँ है। कहता था लड़ता मान कहाँ, वो मानसिंह कहाँ है, मैं कर लूं रक्त स्नान यहाँ, मैं उसके आज खून से स्नान कर लूं। और जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ। जिस पर राणा प्रताप कहते थे जिस पर हमारी विजय सुनिश्चित है, वह मुगलों का अभिमान कहाँ गया। और इस प्रकार महाराणा प्रताप ने मुगलों के छक्के छुड़ा दिए। आशा करते हैं सभी बच्चों को अर्थ समझ में आ गया होगा। और जिनको भी समझ में नहीं आया कमेंट में ज़रूर बताएं बच्चों। और अगर अच्छा लगा हो तो शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।